हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोग का मेरे एक और नए रेसिपी वीडियो में। दोस्तों आज मैं बनाने जा रहा हूँ बांगड़ा फ्राई मच्छी। अब देख सकते हैं दोस्तों, बांगड़ा फ्राई मच्छी मैं लाया हूँ बाज़ार से, डेढ़ के जी बांगड़ा फ्राई मच्छी लाया हूँ। इसको मैंने दोस्तों अच्छे से धो के और इसमें हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और नमक इसको मिक्स कर दिया अच्छे तरीके से। देख सकते हैं आप भी इस तरीके से मिक्स कर सकते हैं, इस तरह से लगा सकते हैं। उसके बाद कढ़ाई ले दोस्तों, और कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है। देखिए मैं सरसों का तेल ऐड कर रहा हूँ। तो सरसों का तेल फ्राई करने तक लगभग सौ ग्राम ऐड करें आप, ताकि हमारे मच्छी जो है अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए। तेल गर्म होने के बाद अब मच्छी को एक एक करके फ्राई करें। मैंने बाज़ार से मच्छी लाया, उसको अच्छे तरीके से धोया और उसमें सिर्फ हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक उसमें मिक्स करके उसको अच्छे तरीके से लगा के उसके बाद फ्राई करना है दोस्तों, और बाकी कुछ भी नहीं डालना है। तो चलिए मैं मच्छी को फ्राई कर लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से आप फ्राई करें, आराम आराम से आप कढ़ाई में इसको डालें, दो दो करके डालें दोस्तों, दो दो करके आराम से फ्राई हो जाएगा सौ ग्राम सरसों का तेल में, क्योंकि ज़्यादा तेल हम नहीं लेंगे दोस्तों, फिर वो तेल ज़्यादा हमारा बर्बाद नहीं होगा। इसके लिए आप देखिए इस तरीके से आप दो दो करके आप आराम से फ्राई करते हैं। तेल हमारा जो है सो गर्म हो चुका है, आराम आराम से हम फ्राई कर लेते हैं। आप भी इस तरीके से फ्राई कर लें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ साथ बेल आइकन को दबा दें, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी रहती है मेरे दोस्तों, तो बने रहे वीडियो में और देखें कि बांगड़ा फ्राई मच्छी हम किस तरीके से फ्राई करेंगे। सो ये देखिए, इस जब ही हमारा लगभग चार से पाँच मिनट हो जाता है, फिर हम दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। इस तरीके से लाल हो जाता है दोस्तों, ब्राउन हो जाता है, तो पता चल जाता है हमें। पाँच मिनट के बाद ही हम इसको पलटें तो हमारा मच्छी जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से फ्राई हो जाता है। आज मैं इसका ग्रेवी नहीं बनाने वाला हूँ, सिर्फ फ्राई ही रखने वाला हूँ, क्योंकि बांगड़ा फ्राई ही अच्छा लगता है दोस्तों खाने में। आप ग्रेवी भी बना सकते हैं, ग्रेवी मैं नहीं बना रहा हूँ क्योंकि सिर्फ मैं इसको फ्राई ही रखने वाला हूँ, सूखा खाने वाला हूँ। तो इसके लिए दोस्तों मैं इसको सिर्फ फ्राई कर रहा हूँ। तो आप अपने हिसाब से ले लें, आपको ग्रेवी बनाना है या फ्राई ही रखना है। तो मैं दोस्तों सिर्फ फ्राई ही रखने वाला हूँ। ये देखिए मैं इस तरीके से सब निकाल रहा हूँ फ्राई करके। तो सारी मच्छी को आराम आराम से आप अच्छे तरीके से फ्राई फ्राई कर लें और निकाल लें। दोस्तों आप देख सकते हैं कि आप देख रहे होंगे कि मैं इसमें मच्छी में चीरा लगा दिया हूँ, क्योंकि ये अक्खा मच्छी है दोस्तों, तो इसके लिए पूरा मसाला भीनने के लिए मैं इसमें चीरा लगा दिया हूँ सारे मच्छी में, ताकि हमारा जो मच्छी है अच्छे तरीके से इसमें मसाला मेल्ट करने के टाइम में मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर और नमक जो मैं मेल्ट किया था तो वो मेल्ट करने के टाइम में अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए और फ्राई भी हमारा अच्छे तरीके से हो जाए, इसके लिए मैंने इसको चीरा लगा दिया है दोस्तों। तो आप भी दोस्तों इस तरीके से अगर आप बांगड़ा मच्छी ला रहे हो, बना रहे हो, तो इस तरीके से मेरा रेसिपी यूज करें बहुत ही कम समय में दोस्तों। और ये देखिए मेरा सारा मच्छी फ्राई हो चुका है और मैं इस तरीके से इसको सजा दे रहा हूँ। थोड़ा सा एक प्याज काट के, नींबू, हरी मिर्च, इस तरीके से मैं सजा दे रहा हूँ दोस्तों। और फिर इसको बाद में आप खा सकते हैं बिल्कुल इजी, बहुत अच्छी तरीके से। तो दोस्तों आप इस तरीके से रेसिपी मेरा यूज करें, बहुत ही कम समय में सिर्फ फ्राई ही करना है और फिर खाएं इसको दाल चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, रोटी की दाल रोटी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रहता है दोस्तों और अच्छा लगता है खाने में। तो दोस्तों बने रहे वीडियो में और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। आज की रेसिपी में बस इतना ही दोस्तों, फिर नेक्स्ट रेसिपी में मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग।